Hello friends and welcome back to your channel Excel to Power Academy So friends, this channel जोड़ी साधी अपडेट जाने के लिए Please like it, subscribe it and share it with your friends And yes, do press the bell icon too ताकि जैसे ही इस चैनल पे कोई भी वीडियो आए So you would be the first person to watch it और कोई भी concept, कोई भी वीडियो आप से miss ना हो जाए So guys, आज हम लोग Excel के अंदर एक बहुत important चीज़ और बहुत easy formula को या फिर functions को study करेंगे जो की है हमारे date related function जैसे की हम लोगोंने अपनी पिछली वीडियो के अंदर एक date से related function, बहुत interesting function सीखा था जिसका नाम था हमारा date difference Yes, तो जिन लोगों अभी तक वो function वो वीडियो नहीं देखी है I would suggest please go and watch that video उसका link आपको मेरी description में, इस वीडियो के description में मिल जाएगा And you can find the link at the end also So basically date difference function क्या करता है Date difference function आपको दो date के बीच में कोई अगर में को कोई time period की calculation करवानी है तो वो पता कर कह दिलेता है For example, अगर आपके पास किसी इंसान की date of worth है और उसकी आज की date है And you want to find कि अब तक उन दोनो dates के बीच में उसकी age calculation क्या होई है मतलब उसको कितने years का वो है कितने months का और कितने dates का है Then date difference is the function which you can use it उसी से related उसी logic से related हमारे पास date के अंदर excel के अंदर कुछ और functions भी है जी हाँ और उन functions का नाम है year, month, day and date जी हाँ तो आज की वीडियो में हम चारो के चारो यह functions को study करेंगे इससे पहले हम लोग practical function पे जाएंगे functions कैसे use करते हैं क्या इसका syntax है मैं आपको थोड़ा सा पहले जैसे की हमेशा रहता है इसको थोड़ा सा theoretically समझा देता हूँ So, यह चार functions basically क्या करते हैं अगर आपको किसी भी date में मेरे पास एक date आया जिसके अंदर बहुत सारी dates है और मुझे उन date में से स्पेसिफिकली अगर मुझे अपना year calculate करना है then year function would be the function जो कि मैं use कर सकता हूँ वो year function बिसली क्या करता है year function एक date में से आपको सिर्फ और सिर्फ year एक अलग cell में accept करके देता है सेम तरीके पे सेम लॉजिक पे सेम पैरमेटर पे हमारा month और day function भी काम करते है जी हाँ suppose कीजे कि मेरे पास आज की date है 28th of September 2019 और मुझे क्या करना है मुझे इसमें से year अलग करना है month अलग करना है और day अलग करना है then these three function would be the one जिसको मैं use कर सकता हूँ इनका syntax क्या होता है अब क्योंकि ये inbuilt functions है inbuilt functions मतलब excel के अंदर है तो मुझे इसके अंदर दो चीजे पता चल जाएंगी जैसे ही मैं equal to year, month या day लिखूँगा तो उनके पता चल जाएगा कि ये function basically करता क्या है जो कि ये है और उसका syntax क्या है तो तीनों की तीनों function में जैसे आप यहाँ पर भी देख सकते हैं कि उसका syntax बहुत ही simple सा है मतलब कि मैं year लिखूँगा equal to year लिखूँगा जैसे आप tap ट्रेस करेंगे आप से वो serial number बोस्त है serial number यहाँ पर और कुछ नहीं बेसिकली आपकी वो date है जिसके अंदर से आपको year, month और day extract करवाने है तो यह था इसका थिओड़ी part अब हम देखते हैं कि practically कैसे काम करता है suppose for an example मेरे पास यह आज की date लिखी हुई है और मुझे क्या करना है मुझे 2019 यहाँ पर 9 और यहाँ पर 28 अलग अलग cells के अंदर year, month और day extract करवाने है तो मैं क्या करूँगा मैं को year extract करवाने है तो जैसा नाम वैसा कहा हम लोग ने year लिखा तो देखिए अब जैसे मैंने कहा था कि inbuilt function है तो क्या हुआ मेरे पास year लिखा हुआ आगया और यह भी लिखा हुआ आगया कि वो function basically करता क्या है मैंने tap press कर रहा है and this would be the syntax serial number पूछ रहा हूँ उचसे there is only one field and that's the mandatory ठीक है यह आपको देनी ही देनी है if you want this function to work मैंने equal to year लखा tap press कर रहा, bracket open हुए उसके और मैंने उसको यह वाली date as a serial number दे दी मैंने अपना bracket close कर और press कर रहा है इसको enter तो देखिए Francis ने क्या करा इस date में से मुझे year अलग करके दे दिया सेम तरीके से अगर मुझे month extract करना है ठीक है अब इसके अंदर एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि आपको यह month जैन, फैब, मार्च, नेवेंबर, डिसमबर ऐसे नहीं देता यह आपको month क्या करता है यह आपको number में देता है right from the start from the 1 till the 12 तो अगर आपका output जैसे यहाँ पे 09 it's a September तो यहाँ पे आपको यह 09 यह 9 लिखा हुआ देगा अगर यहाँ पे मैं date चेंज करके 12 या December लिख दूँगा for example 25th of December 2019 तो मेरे को December नहीं देगा वो मुझे क्या करेगा उसकी numerical value मतलब 12 पास करवा के देगा मैंने tap प्रेस कर और मैंने इसको serial number में date भी तो उसने क्या करा मुझे 9 दे दिया and same तरीके से मैं यहाँ पे date function निकाल के इसकी date को भी अलग कर सकता हूँ easy very easy to use very easy to understand बहुत ही basic functions है हमारे अगर मुझे किसी date में से उसका year month और day अलग करने है तो मैं यह तीनों के तीनों functions use कर जबता हूँ अब date function क्या करता है suppose कीजिए कि मेरे पास यहाँ पे कोई date नहीं है and 25th और मैं चाहता हूँ कि मैं इन numbers को date में change कर दूँ ठीक है तो कभी भी मुझे अगर कुछ ही numerical numbers को date में convert करना है then this would be the function date function जो कि हम use कर सकते है date function के अंदर basically आप से वो तीन पैरेटेंस या तीन criteria तीन चीज़े पूसता है which is all mandatory जी हाँ आपको तीनों की तीनों चीज़े देनी पड़ेंगे और वो क्या क्या है वो है year, month और day इनी तीनों चीज़ों से मेरे एक date बनती है ठीक है तो जैसी ही में date function लिखूंगा और उसके अंदर year, month और day पास करवांगा वो मुझको एक date फॉर्म करके देदेगा ठीक है, कैसे करेगा, suppose मैंने यहाँ पर लिखा date, सबसे पहलो मुझसे पूछा है year, मैंने का year would be my this part, 2018, month क्या होगा मेरा, 12, और day क्या होगा मेरा, 25, मैंने इसको तीन parameter उसने मुझसे पूछे, मैंने तीनों parameter दिये, और मैंने इस function को close कर दिया, now I press my simple enter, और उसने क्या करा, देखे, उसने मेरे को इसी, इनी तीन numbers को आपस में जोड के, एक date में convert कर दिया, जैसे कि मेरी यहाँ पर date देखी थी, same उसी format, ठीक है, so date function हमारा जो होता है, वो इस तरीके से use होता है, right guys, अब बात आती है, कि हमने अपनी पिछली एक वीडियो में सीखा था, कि date difference function को use कर कि हम दो dates के बीच में calculation करवा सकते हैं, ठीक है, मैं quickly आप लोगों के लिए calculation वो करके बता देता हूं, ठीक है, for example, मेरे पास यही date है, मैं इसको copy करता हूँ, मैंने इसको यहाँ पे paste करा, ठीक है, इसको हम लोग बढ़ा कर लेते हैं, और same हमने क्या करा, हमने यहाँ पर भी एक date mention कर दी, suppose किजिए किसी की date of birth है, और यह current date है मेरे, ठीक है, अब date difference function हम यहाँ पर लगाएंगे, guys, जिन लोगों ने date difference function की वीडियो अभी तक नहीं देखिया, please go and watch it, it's a very useful function, it's not an inbuilt function, तो इसके लिए थोड़ी सी confusion, थोड़ी सी unawareness लोगों में रहती है, ठीक है, बढ अगर आप वो वीडियो देखिए कि तो आपको ढंग से समझ मा आ जाकर कैसे function यूज होता है, ठीक है, I require my this start date, my end date, मुझे year पता करना है, this is would be my year, ठीक है, same तरीके से मैं से अपना month निकाल सकता हूँ, और यहां पर मैं, इसको मैं क्या करता हूँ, इन numbers को अभी मैं formula से change करके, इसको values में paste कर देता हूँ, ठीक है, guys, please remember this date, only 5th of December 1995, ठीक है, अब suppose कीजे, कि मेरे पास ये तीन information available है ठीक है, जिसमें ये year है, ये मेरे पास मेरा month है, और ये मेरे पास मेरा day है, अब मुझे क्या करना है, मुझे date difference की reverse calculation करनी है, मतलब की मेरे पास आज की data और मेरे पास ये है, कि वो बंदा कितने साल, कितने महिने और कितने दिन का है, मुझे उसकी date of birth निकालनी है, ठीक है, तो how can I do, I can use all these four functions, ठीक है, together and find out my date of birth, now the trick here is, कि आपको, अभी हमने क्या करा, हमने चारो functions अलग-अलग use करे, year निकाला, month निकाला, day निकाला और यहां पर हमने date function यूज करा, ठीक है, यहां पर हम लोग देख सकते हैं, हमने date function यूज करा था, now what I need, मुझे ये चारो function एक साथ यूज करने है, वो मैं कैसे करूँगा, मुझे date of birth चाहिए, मतलब जो मेरा output होना चाहिए, वो एक date में होना चाहिए, ठीक है, तो मैं start करूँग अपने date function से, सबसे पहले कहा रहा है, कि आप मुझे year बताओ, ठीक है, बहुत सही बात है, मैंने कहा, अगर मैं इस current date के year में से, ये year minus कर ठीक है, ये कुछ इसी तरीके से है, कि 2019 में से, अगर मैं 23 minus करूँ, तो मेरे पास आ रहा है, एक number आएगा, ठीक है, अगर मैं same तरीके से, 09 में से 09 minus करूँ, तो मेरे पास एक number आएगा, and if I minus 28 में से 3, तो this would be my, यही चाहिए guys मुझे, और मुझे बात में क्या करना है, मुझे इन numbers को date में convert कर देना है, ठीक है, तो instead of कि मैं इस चीज़ calculation को अलग-अलग करूँ, I would require कि कैसे मैं इस formula को dynamic बनाऊ, ताकि एक ही cell पे मेरा output आ जाए, तो मैंने कहा date, ठीक है, मैं क्या करूँगा, मैं सबसे पहले year function यूज करूँग और इस date में से year निकाल लूँगा, ठीक है, अब अगर मुझे देखना है, इसका output क्या रहा है, तो बहुत easy है, आपको कुछ नहीं करना, आप यहाँ पर formula बार में जा सकते हैं, इसको highlight किए, and press F9, देखे क्या output आ रहा है मेरे पास, 2019 आ रहा है, इसका मतलब उसने क्या करा, कि उसने मेरी इस current date में से year निकाल लिया, मुझे कुछ नहीं करना, मुझे इस year में से minus करना है क्या, this 23, मैंने press करा comma, ठीक है, comma प्रेस करने से क्या होगा, मैं year वाला मेरा parenthesis, मेरा logic complete हो गया, मैं month चाहिए, मैंने क्या करा, मैंने month का formula लगाया, और मैंने इस current date में से, ठीक ह मैंने month निकाल लिया, और मैंने उस month में से क्या करा, 9 को करा minus, फिर मैंने comma प्रेस करा, और फिर मैंने निकाल लिया day, day भी मैं किस में से निकाल लूँगा, मेरे i15 में से, मतलब मेरी current date में से, ठीक है, और मैं क्या minus करूँगा, मैं minus करूँगा, उस में से ये, ल 15 ठीक है मैंने बंद करा अब आप देख रहे हैं आपको यहां पर पहले मुझे इसका syntax दिखाई दे था जैसे में bracket मैंने बंद करा में इसका syntax दिखाई देना बंद हुए इसका मतलब इस date formula के अंदर जो भी मुझे तीन parenthesis देने थे वो मैं दे चुका सब्सक्राइब करना इसको थोड़ा सब्सक्राइब कर देते हैं अब देखिए गाइस क्या हुआ है मैंने सबसे पहले जो मेरे पास current date थी उसका year निकाला और उसमें से ये 23 this 23 I have minus it ठीक है फिर मैंने क्या करा मैंने month निकाला और उसमें से ये 9 minus करा और फिर मैंने क्या करा मैंने day निकाला उसमें से 3 minus कर दिया अगर मैं इसी function को अलग-अलग cells पर करता तो वो कैसे होता वो भी ऐसे ही होता बड़ उसमें क्या होता मेरे को अलग-अलग calculations करने पूरती कैसे मैं year निकालता इसका ठीक है मैं month निकालता इसका और मैं day निकालता इसका मेरे पास ये values अलड़ी given है कि वो अभी currently कितने साल का है तो मुझे कुछ नहीं करना मुझे वापस ही तो जाना है तो मेरे का अगर मैं 2019 में से 23 वापस पीछे चला जाओं तो मेरे पास year आ जाएगा ठीक है इस इस 9 में से मैं 9 महीने और पीछे जला जाओं और इस 28 में से 3 महीने और पीछे जला जाओं तो मेरे date आ जाएगी उसके बाद मुझे इस एक date function use करना है जिसमें year देना है month देना है और day देना है तो guys देखी दोनों से output मेरा same आया और बेल्कुल सही आया बट इसमें हमने क्या करा इसके अंदर हमने पहले values को year month और day current date से segregate करें फिर इस 23 9 और 3 को use करके मैं पीछे गया simple minus है कोई बहुत जादा calculation नहीं होई बहुत जादा complication नहीं है मैंने current year month और year निकाले इतने साल मुझे पीछे जाना था तो मैंने minus कर दिया और इनको use करके मैंने date में use करा ठीक है यहाँ पर मैंने यही चीज एक ही output को निकालने के लिए तीन बार तीन steps करें जबकि यहाँ पर मैंने क्या करा मैंने सारी चीज़े एक ही जगा पर कर ली एक ही cell पर कर ली सुकाइस excel सीखने का या किसी भी technology सीखने का जो मेरा primary reason जो मेरा primary motor होना चाहिए वो यह होना चाहिए मैं कैसे multiple steps को consolidate करके एक ही जगा पर कर सकता हूँ so this would be my result ठीक है और इस तरीके से आप date difference की reverse calculation करके current date से मैं उसकी date of birth जान सकता हूँ so guys I hope कि आपको यह video यह functionality और यह topic समझ माया होगा ठीक है please go through ठीक है एक बार नहीं वापस अगर आपको लगता है कि there is something more और कुछ जादा detail में आपको कोई concept समझना है please mention it in the videos comment ठीक है मैं सारे comments सारे चीजे पढ़ता हूँ guys ठीक है and I will try कि जल्दी से जल्दी हम लोग आपकी comment को लेके उस पर काम कर पाए so guys I hope you like it you have understood it in case of any query any suggestion please do mention it in a comment subscribe it like it and share it thank you so much guys